हेलो वच्छों, आज हम लोग पढ़ेंगे कच्छा चार की बुक पर्यावरों को, जिसमें हम अभ्यास प्रश्ण को हल करेंगे, तो चलिए हम हल करते हैं प्रश्ण संख्या एक को, परिवार से आप क्या समझते हैं, इसका उत्तर है, परिवार से हमें पाचान, स्नेह, सुरक्षा और सहयोग मिलता है, परिवार हमें जीने का तरीका सिखाता है, परिवार से ही समाज बनता है प्रश्ण एक ख, परिवार हमारे लिए क्यों महत्तो पूर्ण है, तो इसका उत्तर है, भासा, नाम, पहचान और संसकार, सब कुछ हमें परिवार से मिलता है साथ ही तमाम जरूरतें भी परिवार से पूरी होती है, इसलिए परिवार हमारे लिए महत्तो पूर्ण है प्रस्न एक गव हमें अपने परिवार के लिए क्या क्या करना चाहिए तो इसका उत्तर है हमें अपने परिवार के प्रती स्ने वो सम्मान का भाव रखना चाहिए परिवार का सहयोग करना और एक दूसरे का ध्यान रखना चाहिए प्रस्न संख्या दो है अंतर अश्पस्ट करिए तो सन्युक्त परिवार और एकल परिवार में अंतर या एकांकी परिवार में अंतर तो इसका उतर है सन्युक्त परिवार और एकल या एकांकी परिवार में अंतर तो पहला अंतर है सन्युक्त परिवार के सदस्यों की संख्या अधिक होती है और एकाकी परिवार में सदस्यों की संख्या कम होती है दूसरा अंतर है सन्युक्त परिवार में माता पिता के साथ साथ दादा दादी चाचा चाची ताई ताउ और उनके बच्चे होते हैं सभी एक साथ एक ही घर में रहते हैं और एकाकी परिवार में माता पिता और उनके बच्चे होते हैं प्रस्न संक्या तीन सही कथन पर सही का और गलत कथन पर गलत का निशान लगाई है को अंकिता का परिवार ये कांकी परिवार है तो इस पर हम गलत का निशान लगाएंगे खो सायरा और निगार सनुक्त परिवार में रहते हैं तो इस पर हम गलत का निशान लगाएंगे गो परिवार के साथ रहते हुए हम सीखते हैं इस पर हम सही का निशान लगाएंगे गो परिवार हमारी सुरक्चा करता है इस पर हम सही का निशान लगाएंगे सन्युक्त परिवार में माता पिता दादा दादी चाचा चाची सबी एक साथ एक कही गर में राते हैं तो इसमें हम सही का निसान लगाएंगे चो एक आंकी परिवार में माता पिता और उनके बच्चे होते हैं तो इसमें हम सही का निसान लगाएंगे छो परिवार से हमें बाचान मिलती है तो इस पर हम सही का निशा लगाएंगे बच्चों या वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करें धन्या